किस तरीके से आप अपने चेहरे का कालापन दूर कर सकते हैं और सिर्फ चेहरे का ही नहीं, गर्दन का, हाथों का, पैरों का, घुटने का, टखनों का कालापन आप किस तरीके से दूर कर सकते हैं और वो भी घर पर बिना एक भी पैसा खर्च कर किए हुए। चाहे आपकी स्किन रूखी सूखी हो गई हो, ढीली हो गई हो, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है, क्योंकि आज हम आपको बहुत ही आसान नुस्खा बताएंगे जो आपके चेहरे के खा सांवलेपन को तो दूर करेगा ही, साथ में आपके चेहरे में बहुत ही अच्छा सा ग्लो लेके आएगा और निखार लेके आएगा। निखार इतना आएगा कि आप पहली बार के यूज़ में ही शॉक हो जाओगे देख के। तो hey guys, welcome back to my channel ishaayra और मैं हूं स्मृति। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होगे, अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होगे और बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होगे। अगर आप इस वीडियो के थ्रू पहली बार मेरे चैनल पे आ रहे हैं तो बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। यहाँ पे हम लाते हैं बहुत ही अमेजिंग डीआईवाई जो आपकी स्किन की रौनक को बढ़ाता है, आपकी स्किन की, आपके चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाता है। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अपने स्किन केयर के लिए। तो सबसे पहले हमें चाहिए गेहूं का आटा, जो कि हर घर में होगा, सबके घर में होगा। कुछ हो ना हो गेहूं का आटा तो ज़रूर मिलेगा, क्योंकि इसकी हमें रोटियां जो खानी होती है, पेट पूजा फिर कोई काम दूजा। इसके लिए आपको चाहिए एक चम्मच गेहूं का आटा। देखिए यहाँ पे हमने एक चम्मच लिया, लेकिन आप दो तीन चम्मच ले सकते हो। इसको आपको अपने हाथों पैरों पे भी लगाना है और अपने चेहरे पे भी लगाना है। क्यों? क्योंकि हमें भाई अपने चेहरे, गर्दन, हाथों, पैरों सबका कलर का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। और ऐसा नहीं कि चेहरा तो चमक रहा है, हाथ पैर गंदे हैं। तो ये हमने दूसरा इंग्रेडिएंट लिया है कच्चा दूध। दूध फ्रिज का कच्चा लीजिएगा, मतलब बिना उबला हुआ, चाहे वो गाय का हो, भैंस का हो, पैकेट का हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई प्रॉब्लम नहीं, बस कच्चा होना चाहिए। अच्छा, इन दोनों चीज़ों को हमको अच्छे से मिक्स करना है। गेहूं का आटा ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें होता है अल्फा आर्बुटिन, जो माइल्ड एक्सफोलिएट का भी काम करेगा, स्क्रबिंग का भी काम करेगा, डेड स्किन निकलेगी। और लीजिए साथ में लाइट भी चली गई, लेकिन बहुत जल्दी आ गई थी। खैर चलिए इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। दूध हमने थोड़ा थोड़ा करके लिया हुआ कच्चा दूध। कच्चे दूध में होता है लैक्टिक एसिड, जो हमारे स्किन के रौनक को बढ़ाता है, हमारे चेहरे की रंगत को निखारता है, दाग धब्बों को दूर करता है, बहुत ज़्यादा डीपली क्लीन करता है, जो कोई भी फेस वॉश आप यूज़ करते हो लेकिन इतनी डीपली क्लीन नहीं होता होगा। जैसे कच्चे दूध होता है, ये हमारे स्किन को बहुत अच्छे से निखारता है। दूसरा, नहीं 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 सॉरी, तीसरा इंग्रेडिएंट हमको चाहिए यहाँ पे टमाटर। भाई बहनों, आजकल फ्रेंड्स टमाटर सस्ता हो गया है तो हमने भी इसको ऐड करने की जुगाड़ कर लिया या हिम्मत कर ली। हमें इसका जूस चाहिए होता है। आप बताइए कमेंट सेशन में कि आपके शहर में अब कितना सस्ता हुआ है टमाटर। मेरे यहाँ साठ रुपये किलो हुआ है।
इसका हमें जूस निकाल लेना है अच्छे से। टमाटर में होता है लैकोपिन, जो हमारी स्किन की रंगत को निखारता है, बहुत अच्छे से आपके पिगमेंटेशन को दूर करता है, दाग धब्बों को दूर करता है और चेहरे पे बहुत अच्छा सा निखार लेके आता है। बचा हुआ जो केले सॉरी <laughs> टमाटर का छिलका, उसको फेंकिएगा नहीं। ये देखिए हमारी आंटी जी बेचारी बहुत दिनों से कह रही थी मैं आ जाऊँ, हमने कहा भैया आ जाओ, वो आ गई हैं पिंपल के रूप में, तो जा ही नहीं रही हैं। <laughs> खैर कोई बात नहीं, टाइम लेगा बट चला जाएगा, छड्ड यार। चलिए वापस आते हैं अपने Skin Care Routine पे। तो हाँ, हमको अपना ये जो हमने पैक अमेजिंग सा बनाया है, इसको अपने पूरे फेस पे बहुत ही प्यार, बहुत ही शिद्दत और बहुत ही प्रेम से लगाएंगे और पॉजिटिव थिंकिंग के साथ। इसको आपको अपने पूरे चेहरे पे लगाना है। फ्रेंड्स, ये आप सिर्फ चेहरे पे ही नहीं, अपने हाथों में, पैरों पे भी लगा सकते हो। मेरी किसी फैमिली, यूट्यूब फैमिली की में से किसी एक बहन ने मेरी कमेंट किया था, आपके हाथ बहुत गोरे हैं। तो यही जवाब है कि हम जो भी रेमेडी बनाते हैं फ्रेंड्स, वो अपने चेहरे के साथ-साथ अपने हाथों पे भी लगाते हैं। और देखिए गिर गया। हमेशा का पंगा होता है कि ज़रूर कुछ ना कुछ गिरता है आ, कपड़ों पे। ये रेमेडीज़ का ये थोड़ा सा होता है, मैसी हो जाती है, तो ऐसे कपड़े पहन के लगाइएगा जो हमारे कपड़ों पे गिर जाए तो वही वॉश ऑफ हो जाए। और वैसे भी आप लोग ऐसे ही कपड़े पहन के लगाओगे, ये ज्ञान की बात है। खैर, इसको हमने अच्छे से अपने चेहरे पे, पूरे चेहरे पे लगा लिया। अब हम देखिए आपके सामने अपने हाथों पे भी इसको लगाएंगे। जब आप इस अपने हाथों पे भी लगाते हो तो आपके चेहरे, चेहरे के साथ साथ आपके हाथ पैर का रंग भी साफ होता है, माइंड एक्सफोलिएट होता है। और देखिए टपकना शुरू हो गया। और अच्छे से हमें स्क्रबिंग करनी है, अपने फेस पे मसाज करनी है 10 मिनट तक। हाथों पे भी मसाज करिए, जो हाथों के नाखून के पास कालापन होता है ना, वो नहीं होगा। और इस तरीके से आपका चेहरा बिल्कुल, चेहरे के साथ साथ सॉरी, आपका हाथ भी बिल्कुल साफ सुथरा और क्लीन रहेगा। जब भी आप अपने हाथों को देखोगे, जब कोई और भी देखेगा तो कहेगा हाँ, इनका चेहरा ही नहीं चमक रहा, इनकी पूरी बॉडी क्लीन है। चेहरा तो यार चमकता है तो लगता है कि हाँ भाई मेकअप किया हुआ है, मेकअप से आपका चेहरा चमक रहा है या आपने कोई भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स लगाया है। लेकिन अगर आपके हाथ पैर पे लोगों का ध्यान जाता है और लोग कहते हैं नहीं, इनका तो पूरी बॉडी क्लीन है, इसका मतलब इन्होंने कुछ भी नहीं लगाया है, ये एक नेचुरल ब्यूटी है। तो इस तरीके से आपको अपने पूरे चेहरे पे मसाज कर लेनी। यहाँ पे देखिए नाक के आसपास होता है कालापन, होंठ के आसपास होता है कालापन, इसको आपको अच्छे से मसाज करनी है। फेशियल के तरीके से देखिए इस तरीके से आप करिए। और हाँ, इसको हर स्किन टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं। इसको आप अगर रेगुलर लगाओगे एक हफ्ते तक, देखना आपके चेहरे की रंगत पे कितना निखार आएगा, ग्लो भर भर के आने वाला है। अगर आपको, आपके पास कच्चा दूध नहीं है और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसकी जगह दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड्स। अच्छे से आपको इसके तरीके से मसाज कर लेनी है तो ये एक मिनी फेशियल सा हो जाएगा। इसको आपको 10 मिनट के लिए छोड़ना है। चलिए वापस आते हैं 10 मिनट के बाद। तो ये मेरा सेमी ड्राई हो गया, मतलब हल्का सा सूखा हल्का सा गीला।
तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा दूध लेके जो बचा हुआ था, थोड़ा थोड़ा दूध लेके हम जो ड्राई हो चुका है हमारा पैक, इसको वेट करेंगे, मतलब इसको हम गीला करेंगे। अच्छे से जब ये पूरी तरीके से गीला हो जाएगा तब हम अपना नेक्स्ट स्टेप करेंगे। नेक्स्ट स्टेप ये होगा कि हमने जो टमाटर रखा हुआ था साइड में, उसको उठाना है और सूरजमुखी की तरह इसको फैला लेना है इस तरीके से। और इसके बाद आपको फिर गिर गया, लीजिए, खैर कोई बात नहीं। इस तरीके से आपको अपने पूरे चेहरे पे इसकी करनी है मसाज। दोस्तों ये जो ट्रिक है ना, ये आपके फेस पैक को दुगना तिगना रिजल्ट देगी, क्योंकि जब आपने दूध मिक्स किया तो ये आपके चेहरे की अच्छे से सफाई करेगी। जब आपने टमाटर के साथ मसाज कर रहे हैं इसकी, तो ये आपके चेहरे पे एक गुलाबी सा निखार लेके आएगी, आपके चेहरे को डीपली क्लीन करेगी, दाग धब्बों को ख़त्म करेगी, चेहरे को टाइट करेगी, ब्राइट करेगी और पता नहीं क्या-क्या करेगी जो हम बताना ही भूल जाएं शायद। इसको हमें रखना है 10 मिनट के लिए, उसके बाद ठंडे पानी से धो लेना है। नल का पानी यूज़ करिएगा, ठंडा पानी यूज़ करिएगा और देखिएगा क्या निखार आया है। ये देखिए पागलपंती मेरी, उल्टी टॉवल से हम अपना चेहरा पोंछ रहे हैं। फिर हमने इसको सीधा किया अपनी टॉवल को और आपको अभी अपने चेहरे को अच्छे से इस तरीके से धो मतलब पोंछ लेना। अगर मेरी तरह आपके भी कोई पिंपल निकला हो तो वहाँ पे मसाज मत करिएगा, ठीक है। अब आप देखिए यार मेरे चेहरे पे ग्लो देखिए, मतलब लाइव रिजल्ट दिखा रही हूँ। मेरा चेहरा इतना ज़्यादा सॉफ्ट हो गया था, इतना क्लीन हो गया था। ये मेरी one of my favourite remedy है। इसको हम हफ्ते में एक आध बार तो कर ही लेते हैं। कहीं जाना होता है या कहीं हम बिजी होते हैं या मेरा चेहरा डल लगता है तो हम ये वाली रेमेडी कर लेते हैं, तुरंत निखार आता है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। सिंपल, इजी एंड इफेक्टिव। ये देखिए चेहरा धो धो के मेरी टी शर्ट भी गीली हो गई, हम यही दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो कैसा लगा आपको मेरा ये वाला वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स, और ऐसी वीडियो तो हम लाते रहते हैं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। यार सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कर देना यार, लाइक आप लोग करना भूल जाते हो, हाथों को भी चमकाइएगा साथ में। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, और हाँ शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, take care, Radhe Radhe.